गाइस वेलकम बैक टोगर चैनल जी रोट इंफिनिटी आज ये वीडियो में बताऊंगा अगर आपको वेट्साइब में प्रॉब्लम आ रही है कि लिखा रहा है वेट्साइब सर्फिस स्टेटस अनवेलिबल तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर जाए आज की वीडियो म करने के लिए तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे बहले हमें क्या करना है हमें अपने डिवाइस की सैटिंग है उसको उपन कर लेना है तो सैटिंग उपन करने के बाद हमें स्क्रॉल डाउन करना सैटिंग में तो सैटिंग में जैसे मैं स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहां से आपको सिंप्ली स्लेक्ट करेना है लें मैंनेज आपस पर क्लिक करने के बाद हमें क्या करना है हम यहां पर सर्च करने के लेना है काई open करने के बाद उसकी storage पर जाने, तो storage पर जाने के बाद storage का clear catch कर देना अपने अप का, तो मैं अपनी storage का clear catch कर देता हूँ, clear data मत कीजएगा, क्यूंक Klein data करने से आपका सारी app का जो memory होगी हो उड़ जाएगी, इसके बाद क्या करना है, इसके बाद क्या करना हमें जाना है आप परमीशन पर तो आप परमीशन पर आने के बाद हमें यहां पर सारी परमीशन जो भी है different types की सारी परमीशन enable कर देनी है और जहां रखना है कि कोई भी परमीशन deny नहीं करनी है तो सारी परमीशन enable करने के बाद हमें जाना है other permission पर तो other permission पर भी हमें क्या करना है one by one सारी permission enable कर देनी है सारी permission enable करने के बाद हमें नीचे scroll down करना है और एक option देखेगा नीचे आपको जैसे scroll down करोगे तो यह option होगा restrict data usage का तो हमें क्या करना है इस पर हमें click करना है और इसमें wifi और mobile data आपको दिखेगा तो wifi और mobile data इन दोनों को आपको क्या करना है enable करना है अगर by chance off होगा तो इनको own कर लेना है और ध्यान रखना है इनको अभी off नहीं करना है तो यह सब करने के बाद हमें नीचे scroll down करना है और यहाँ पर एक option होगा clear default का इस पर click करना है इस पर click करने के बाद एक पर अपने app को force stop कर दिजेगा force stop करने के बाद एक पर अपने device को restart किजेगा restart करने के बाद पांच मिनिट बेट किजेगा और पांच मिनिट बाद आपकी जो भी problem है वो solve हो जाएगी I hope आपके लिए यह video informative साबित होई होगी